Hello guys, welcome back to my channel Trading Lens. तो चलिए कल के पांच स्टॉक के बारे में बात करते हैं जिस पे कल के दिन हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो फर्स्ट है हमारा Axis Bank. Axis Bank में देखेंगे आप ये वाला एक पैटर्न बना हुआ है यहाँ पे, इसमें दो बीरिश कैंडल है और यहाँ पे एक कैंडल है जिसने आज थोड़ा सा बाउंस बैक किया है, बट ये सस्टेन नहीं होगा। मैं आपको ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप ये प्रीवियस यहाँ पे देखेंगे इस पॉइंट के आसपास भी यहाँ पे ये पैटर्न बना था सेम इस जगह पे, और फिर एक कंटिन्यू सेलिंग आई थी इसमें यहाँ पे। तो हमें इसी पैटर्न को फॉलो करके यहाँ पे सेलिंग की पोजीशन बनाएंगे हम इस पे, और 50 मिनट के टाइम फ्रेम में दिखा देता हूँ। हमें बस इसके लो को क्रॉस होते ही इस पर पोजीशन बना लेनी है और उस पर हमारा जो एसएल रहेगा वो इस क्लोजिंग प्राइस का रहेगा और वन रेशो टू हमारा इस पर टारगेट आएगा। क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जो हमारा एसएल आ रहा है ये भी बहुत बड़ा है और जो टारगेट मिलेगा वो भी आपको वन रेशो टू के अकॉर्डिंग बड़ा टारगेट उसमें देखने के लिए मिल जाएगा। ओके, और आपको इस पर कोई भी बाइंग की पोजीशन कंसिडर नहीं करनी है। अगर ये कल ऊपर भी चला जाएगा तब भी आपको बाइंग के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको इग्नोर करना है। और नेक्स्ट है हमारा HDFC Life. तो HDFC Life को अगर डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे आप तो यहाँ पे ये चीज़ देखिए, इसने क्या किया है, इस लेवल के आसपास ये 600 का एक लेवल है जिसको इसने कई बार यहाँ पे टेस्ट किया है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और इस पॉइंट के आसपास। ओके, तो आज इसने क्या किया है, 600 के ऊपर क्लोजिंग करी है, क्योंकि कभी भी ये 600 के ऊपर क्लोजिंग कर नहीं पा रहा था, तो आज इसने क्लोजिंग करी है। तो हमें इस पर बाइंग कंटिन्यूएशन पे ही ट्रेड करनी है। हम जैसे ही इसका डे हाई ब्रेक होगा वैसे ही हम इस पर बाइंग की पोजीशन बनाएंगे और उस पर हमारा ये वाला पॉइंट का एसएल आएगा। ये जो लास्ट क्लोजिंग प्राइस आया है 60, हम 6 का एसएल लगाएंगे सेफ साइड चल के, क्योंकि यहाँ पे 7 के आसपास इसने क्लोजिंग करी है, तो हम 606 का एसएल लगाएंगे और इस पॉइंट के क्रॉस होते ही हम उस पर एक बाइंग की पोजीशन बना लेंगे और उसके अकॉर्डिंग वन रेशियो टू या फिर वन रेशियो थ्री तक का हम इस पर टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ओके, और नेक्स्ट है हमारा AuroPharma. तो AuroPharma को अगर डेली टाइम फ्रेम में देखोगे आप यहाँ पे, तो इसने क्या किया है, यहाँ पे बेस बनाने की कोशिश कर रहा है और यहाँ पे इसने इनसाइड कैंडल भी बनाई है। तो हमें बस इसके ये वेट करना है कि अगर ये अपसाइड इसको ब्रेक करेगा तब हम उस पर एक बाइंग की पोजीशन बनाएंगे और इसको हमें सेलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से इग्नोर करना है, क्योंकि यहाँ पे 2 दिन हो गए इसको सस्टेन करते हुए इसी लेवल के आसपास। तो अगर ये बाइंग के पॉइंट ऑफ व्यू से ऊपर जाएगा तब हमें उसमें एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखने के लिए मिल जाएगा, अदरवाइज हमें इसमें ट्रेड ही नहीं करनी है सेलिंग साइड में। ओके, तो हमें क्या करना है, ये एक लेवल है, ये लेवल आता है, हम 445 कंसिडर कर लेते हैं सेफ साइड लेके, और हमें क्या करना है, 442 का एसएल लगाएंगे हम इस पर और वन रेशियो टू हमारा इस पर मिनिमम टारगेट आएगा। और आपको वन रेशियो टू के बाद इसको ट्रेल करना है, बुक नहीं करना। ओके, वन रेशियो थ्री मिनिमम हम टारगेट लेने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर ये यहाँ से ऊपर जाएगा तो आपको one ratio three target easily मिल सकता है इसमें, क्योंकि हमारा 3 पॉइंट का ही एसएल है, उसमें अगर हम 9 पॉइंट एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो ये कोई ज़्यादा बड़ा टारगेट हमारे लिए नहीं है। तो हमें बस इस पॉइंट का एसएल लगाना है और इस पर हम पोजीशन लेंगे और सेलिंग साइड का कोई भी व्यू इसमें नहीं है। नेक्स्ट है हमारा Maruti. तो Maruti को अगर आप डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे यहाँ पे, तो इसने क्या किया है, यहाँ ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है, इसने भी इनसाइड कैंडल बनाई है और आप यहाँ पे देखेंगे तो इनसाइड कैंडल का जैसे ही हाई ब्रेक होगा तब हम इस पर बाइंग की पोजीशन बनाएंगे और इसमें भी आपकी कोई भी सेलिंग की पोजीशन नहीं रहेगी। तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखेंगे तो हमें क्या करना है, इस पॉइंट के ऊपर ही बनानी है हमें पोजीशन। ये पॉइंट आता है हमारा 8480, ओके। इस पॉइंट के ऊपर हम एक पोजीशन बनाएंगे और उसमें हमारा 10 पॉइंट का एसएल रहेगा और 30 पॉइंट का मिनिमम इसमें टारगेट हम एक्सपेक्ट करेंगे, क्योंकि जब ये इस लेवल को ब्रेक करेगा 8500 को तो यहाँ पे 20 पॉइंट अबव ईजिली जा सकता है। तो हमें 30 पॉइंट का टारगेट आसानी से इसमें मिल जाएगा, क्योंकि हमारा 10 पॉइंट का एसएल रहेगा तो वन रेशो थ्री हमें ईजिली इसमें मिल सकता है। और इस पर आपको सेलिंग की कोई भी पोजीशन कंसिडर नहीं करनी है। नेक्स्ट है हमारा Ashokley लेलैंड। तो Ashokley लेलैंड को अगर आप डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे यहाँ पे इसने भी सिमिलर पैटर्न बनाया है। यहाँ पे आप head and shoulder kind of pattern देख सकते हैं यहाँ पे। तो हमें क्या करना है, जब ये डे हाई ब्रेक करेगा हम इस पर बाइंग की पोजीशन बनाएंगे और इसमें भी आपकी कोई भी सेलिंग की पोजीशन नहीं रहेगी। और इस पॉइंट के ब्रेक होते ही हमें इस पर बाइंग की पोजीशन बनानी है और जस्ट वन रुपीज़ का एसएल रहेगा और उसको हम वन रेशियो थ्री तक उसको ट्रेल करेंगे। वन रेशियो थ्री के बाद हम उस पर क्या करेंगे, जो हमारा एसएल होगा उसको वन रेशियो टू पे ला के रख देंगे, ताकि हमारा अगर उसमें लॉस भी होता है तो वो हमारा प्रॉफिट में ही रहेगी ट्रेड, क्योंकि हमें वन रेशियो टू पे बुक कर लेना होगा वो फुल क्वांटिटी, ओके। और जब अगर ये ऊपर चलता जाएगा तो हम उसको और ट्रेल करते हुए लेके जाएंगे और वन रेशियो अगर फोर मिल जाता है उस पर तो आपको फुल क्वांटिटी उस पर बुक कर लेनी है, ओके। और इस पर आपकी सेलिंग की कोई भी पोजीशन नहीं रहेगी। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल Trading Lens को ऐसी और भी नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.